हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारी क्यूके स्टडी चैनल पर, जिसमें हम आपके लिए लेकर के आए हैं जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज। ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है, साथ ही साथ इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। स्टूडेंट, ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपकी टॉपिक वाइज है और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस टॉप क्वेश्चन सीरीज से आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि आपके साथ आपके फ्रेंड्स भी अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर पाए। स्टूडेंट, बात कर रहे हैं हम राजस्थान की कला एवं संस्कृति में टॉपिक राजस्थान की प्रमुख हस्तकला के क्वेश्चंस के बारे में। इस टॉपिक को हम क्वेश्चंस के माध्यम से कंप्लीट कर रहे हैं और इन क्वेश्चंस में मैं आपको इनकी संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। तो स्टूडेंट, आज हमारा फोर्थ पार्ट है। हमने अभी तक राजस्थान हस्तकला के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने हमारी तीनों वीडियो नहीं देखी है तो क्योंकि स्टडी चैनल पर जा करके तीनों पार्ट देख सकते हैं और बाकी जो जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज अपलोड की गई है वो भी देख सकते हैं। तो स्टूडेंट, चलते हैं आज के हमारी फर्स्ट क्वेश्चन की ओर और टोटल क्वेश्चन नंबर 76, लकड़ी पर चित्रों वाला चल मंदिर है। हमसे ये पूछा गया है कि जो लकड़ी से चित्रों वाला चल मंदिर बनता है जिसे लेकर के घूमा जाता है वह कौन सा है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए सुभागपड़ा, option B Kavad, option C Sagwan मंदिर, option D Shravan Pata. Question number 76 का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन बी कावड़। कावड़ एक ऐसा मंदिर है जो लकड़ी से निर्मित होता है और इसे चल मंदिर भी कहा जाता है, क्योंकि जो कावड़िए होते हैं इसको ले जाने वाले, तो वो अपने कंधे पर रखकर इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर जल भरकर लेके जाते हैं, इस कारण इसे चल मंदिर कहा जाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपको इन क्वेश्चंस के आंसर पता है तो आप भी कमेंट के माध्यम से उनके जवाब दे सकते हैं। हमारा सेकंड क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, पारंपरिक कलाकार मांगीलाल मिस्त्री किस क्षेत्र से सॉरी किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? जो मांगीलाल मिस्त्री है वह किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है या, या उनको किस क्षेत्र में दक्षता हासिल है? तो हमारे ऑप्शन है option A Kavad, option B कठपुतली, ऑप्शन सी मारना, ऑप्शन डी फड़। स्टूडेंट 77 नंबर में सही आंसर है ऑप्शन ए कावड़। प्रसिद्ध जो मांगीलाल मिस्त्री है वह कावड़ बनाने में दक्षता उनको हासिल थी। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो मारना होते हैं वो जो पहले कच्चे घर होते थे या आज के समय भी जिनके कच्चे घर है उनके आंगन में मांडे जाते हैं। वैसे पक्के घरों में आजकल जो प्रिंटेड मांडने आते हैं उनको लगा दिया जाता है।
चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, नमदे का उत्पादन होता है। सर्वाधिक नमदे कहाँ पर उत्पादित होते हैं? तो हमारे ऑप्शन है option A Tonk, option B Bundi, option C Jaipur, option D Ajmer. Question number 78 में सही आंसर है ऑप्शन ए टोंक। टोंक में नमदे का सर्वाधिक उत्पादन होता है या नमदे का प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा है? टोंक है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, नागौर का बू गांव किसके लिए प्रसिद्ध है? जो नागौर में बू गांव है इसका पूरा नाम वैसे बू नावला है। तो हमसे ये पूछा गया है कि जो ये बू गांव है वह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पेच वर्क के लिए, ऑप्शन बी मिट्टी के खिलौने के लिए, ऑप्शन सी जट पट्टी के लिए, ऑप्शन डी लोहे के औजार के लिए। क्वेश्चन नंबर 79 में सही आंसर है ऑप्शन बी, जो नागौर का बू गांव है वह मिट्टी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो हमारे ऑप्शन है option A Thewa kala Pratapgarh, option B meenakari Jaipur, option C Ajrakh print Sanganer, option D terracotta शिल्प मोलेला। क्वेश्चन नंबर 80 में सही आंसर है ऑप्शन सी अजरक प्रिंट, जो कि सांगानेर की नहीं है। मैं आपको बता दूं जो अजरक प्रिंट है वह बाड़मेर की है। साथ ही साथ जो थेवा कला है वो प्रतापगढ़ की है, मीनाकारी जयपुर की प्रसिद्ध है और टेराकोटा शिल्प है वो मोलेला, जो कि राजसमंद में पड़ता है, मोलेला गांव वहाँ की प्रसिद्ध है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, राजस्थान में अमृता सोसाइटी का मुख्य उद्देश्य क्या है? स्टूडेंट एक तो आता है अमृता विश्नोई के बारे में, दूसरा है अमृता सोसाइटी का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं को प्रदान करना, ऑप्शन बी है महिला स्वयं सहायता उत्पादों को विपणन के अवसर उपलब्ध करवाना, ऑप्शन सी है ग्रामीण क्षेत्र में स्वस्थ पीने का पानी उपलब्ध करवाना, ऑप्शन डी है डेयरी उत्पादों के लिए विपणन के अवसर उपलब्ध करवाना। क्वेश्चन नंबर 81 में सही आंसर है ऑप्शन बी महिला स्वयं सहायता उत्पादों को विपणन के अवसर उपलब्ध करवाना है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82, राजस्थान में किस क्षेत्र में पंडारी मोदक प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jodhpur, option B Nathdwara, option C Bikaner, option D Jaipur. Question number 82 का सही आंसर है ऑप्शन सी बीकानेर। बीकानेर के पंडारी मोदक प्रसिद्ध है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं यहाँ का जो बीकानेरी भुजिया है वो भी प्रसिद्ध है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, निम्न में से कौन सा उत्पाद पर्दे बनाने में काम में आता है? जिनसे पर्दे बनाए जाते हैं वह कौन सा उत्पाद है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए आंवला, ऑप्शन बी खस, ऑप्शन सी तेंदू, ऑप्शन डी जाबुई। क्वेश्चन नंबर 83 में सही आंसर है ऑप्शन बी खस। खस का सॉरी हम खस से पर्दे बनाने के काम में लेते हैं खस का, और उसी के साथ साथ जो खस है उसका हम इत्र और ठंडाई बनाने के लिए भी काम में लेते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो कस कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो यह धौलपुर, सवाई माधोपुर और उसके साथ टोंक में भी पाई जाती है, जिसका पर्दे बनाने के साथ साथ में इत्र और ठंडाई बनाने के रूप में काम में लिया जाता है। 83 क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी खस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 84, खेलकूद का सामान बनाया जाता है कौ, कौन से जिले में खेलकूद का सामान बनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Ganganagar, option B Udaipur, option C Hanumangarh, option D Kota. Question number 84 में सही आंसर है ऑप्शन सी हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ के अंदर खेलकूद का सामान बनाया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो गंगानगर है उसे हम धान का कटोरा भी कहते हैं। जो उदयपुर है उसे हम झीलों की नगरी भी कहते हैं, और जो कोटा है उसे हम शिक्षा की नगरी के नाम से भी जानते हैं। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, राजस्थान में हस्तशिल्प उद्योग किस उद्योग वर्ग के अंतर्गत आता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए कुटीर उद्योग, ऑप्शन बी लघु उद्योग, ऑप्शन सी व्रत उद्योग, ऑप्शन डी अति लघु उद्योग। क्वेश्चन नंबर 85 में सही आंसर है ऑप्शन बी लघु उद्योग। लघु उद्योग के अंदर राजस्थान का हस्तशिल्प उद्योग आता है। और मैं आपको बता दूं लघु उद्योग को बढ़ावा देने वाली संस्था राजसिको थी। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, राजस्थान के कोटा और बारां जिले में बनाए जाने वाली चुंदड़ी का कार्य किस प्रकार का है? हमसे ये पूछा गया है कि उस पर किस प्रकार का कार्य किया जाता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए टाई व डाई प्रकार का, ऑप्शन बी पोट्री प्रकार का, ऑप्शन सी हाथ की कढ़ाई, ऑप्शन डी है पेंटिंग। क्वेश्चन नंबर 86 में सही आंसर है ऑप्शन ए टाई व डाई प्रकार का चुंदड़ी पर कार्य किया जाता है और ये चुंदड़ी कोटा और बारां में बनती है। और, और उसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं जो चुंदड़ी फेमस है वह जयपुर की प्रसिद्ध है।
चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87, बांधों और रंगों कला के लिए राजस्थान में कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jodhpur, option B Nathdwara, option C Barmer, option D Jaipur. Question number 87 में सही आंसर है ऑप्शन डी बांधों और रंगों कला के लिए राजस्थान का जयपुर प्रसिद्ध है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जयपुर में जो बंदेज कला है वह भी प्रसिद्ध है। उसी के साथ मैं आपको बता दूं जो बंदेज कला होती है उसका सामान्य अर्थ होता है मनपसंद डिजाइन प्राप्त करना। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88, निम्न में से किस वस्त्र का संबंध राजस्थान से नहीं है? हमसे ये पूछा गया है कौन सा वस्त्र है जो राजस्थान में नहीं बनता है। तो हमारे ऑप्शन है option A Sanganeri, option B Kantha, option C Bandhani, option D Barmeri. Question number 88 में सही आंसर है ऑप्शन बी कांता। कांता का संबंध राजस्थान से नहीं है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89, निम्न युग्म में से कौन सा युग्म सुमेलित है? कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए लकड़ी के खिलो लकड़ी के घोड़ों के खिलौने कोटा, ऑप्शन बी है सोने का काम हरी मीनाकारी के साथ नाथद्वारा, ऑप्शन सी है पत्थर के खिलौने गलियाकोट, ऑप्शन डी है चंद्र प्रिंट चंदन printing Pratapgarh. Question number 89 में सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 89 में सही आंसर है ऑप्शन सी पत्थर के खिलौने गलियाकोट। गलियाकोट जो कि डूंगरपुर में पड़ता है, वहाँ पर पत्थर के खिलौने बनाए जाते हैं। यह हमारा युग्म सुमेलित है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो लकड़ी के घोड़ों के खिलौने हैं वह कोटा के प्रसिद्ध न होकर या कोटा में निर्माण न होकर एक जगह है हरजी गांव जो कि जालोर के अंदर पड़ता है, और दूसरी जगह है पोकरण जो कि जैसलमेर के अंदर पड़ता है, वहाँ के फेमस है या प्रसिद्ध हैं। और जो चंदन प्रिंटिंग है वह प्रतापगढ़ में ना होकर जयपुर के अंदर है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, निम्न में से कौन सा पारंपरिक कुटीर उद्योग है? तो हमारे ऑप्शन है option A cement, option B ईंट निर्माण, ऑप्शन सी पश्मीना शॉल, ऑप्शन डी हस्त निर्मित कालीन। क्वेश्चन नंबर 90 में सही आंसर है ऑप्शन डी हस्त निर्मित कालीन जो कि पारंपरिक कुटीर उद्योग है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस चैनल पर आपको रोज़ जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज मिलेगी, जिससे आप अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए ताकि वो भी आपके साथ साथ अपनी तैयारी का काफ़ी शानदार तरीके से आकलन कर पाए। तो स्टूडेंट, हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, भरत, सूप, हुरमीजी और आरी किससे संबंधित है? तो हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए पीतल नक्काशी, ऑप्शन बी गलीचा व दरी उद्योग, option C blue pottery, option D कढ़ाई व patch work. Question number 91 में सही आंसर है ऑप्शन डी कढ़ाई व पेच वर्क से संबंधित है। क्या क्या? भरत, सूप, हुरमीजी और आरी। स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं जो पेच वर्क है उसके अंदर जो अलग-अलग कपड़े होते हैं उनको जोड़कर यह काम किया जाता है, जिसे हम पेच वर्क कहते हैं। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, चंदूजी का गड़ा और बोडीगामा स्थान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए तीर कमान निर्माण के लिए, ऑप्शन बी है मीनाकारी के लिए, ऑप्शन सी है कुंदन कला के लिए, ऑप्शन डी है जाजम छपाई के लिए। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 92 में सही आंसर है ऑप्शन ए तीर कमान के निर्माण के लिए चंदू जी का गड़ा और बोडीगामा स्थान प्रसिद्ध है। मैं आपको बता दूं जो चंदू जी का गड़ा है वह बांसवाड़ा के अंदर पड़ता है और साथ ही साथ जो बोडीगामा है वह डूंगरपुर के अंदर पड़ता है। जो मीनाकारी है वह जयपुर की फेमस है और जो कुंदन कला भी है वो भी जयपुर की फेमस है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, निम्न में से कौन सा नगर समुच्चय लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शंस हैं option A Jaipur, Sawai Madhopur, Jodhpur, option B है Jaipur, Sawai Madhopur, Barmer, option C है जयपुर, सवाई माधोपुर, जैसलमेर, ऑप्शन डी है उदयपुर, जयपुर, जोधपुर। क्वेश्चन नंबर 93 में सही आंसर है ऑप्शन ए जयपुर, सवाई माधोपुर, जोधपुर, जो कि लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, राजस्थान सरकार द्वारा हस्तशिल्प कला के क्षेत्र में राज्य स्तरीय पुरस्कार विजेता को कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए पाँच हज़ार, ऑप्शन बी बीस हज़ार, ऑप्शन सी पच्चीस हज़ार, ऑप्शन डी पचास हज़ार। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर में सही आंसर है ऑप्शन सी पच्चीस हज़ार रुपये राज्य स्तरीय पुरस्कार विजेता को राशि प्रदान की जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव, जोधपुर का प्रसिद्ध बादला निम्न में से क्या है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए लकड़ी का मंदिर, ऑप्शन बी जस्ते की बनी पानी की बोतल, ऑप्शन सी जरी की साड़ी, ऑप्शन डी टेराकोटा की मूर्तियाँ। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव में सही आंसर है ऑप्शन बी जस्ते की बनी पानी की बोतल। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स, राजस्थान की हस्तशिल्प वस्तुओं को राजस्थान लघु उद्योग निगम किस ब्रांड नाम से विपणन करता है, यानी कि उनकी कौन सी ब्रांड है जिस नाम से वो बेचता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Raj Darbar, option B Raj Darpan, option C Rajsthali, option D है महाराजा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स में सही आंसर है ऑप्शन सी राजस्थली ब्रांड के नाम से विपणन करता है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन, किस पद का वाचन बिना वाद्य के किया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए रामदेव जी की पढ़, ऑप्शन बी देवनारायण जी की पढ़, ऑप्शन सी भैंसासर की पढ़, ऑप्शन डी रामदला करसन दला की पढ़। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन में सही आंसर है ऑप्शन डी रामदला करसन दला की फड़ का वाचन बिना वाद्य यंत्र के किया जाता है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, मंदिरों में देवी देवताओं की मूर्तियों की पृष्ठभूमि में लगा पर्दा क्या कहलाता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए वार्तिक, ऑप्शन बी पानी, ऑप्शन सी पिछवाइयाँ, ऑप्शन डी फड़। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट में सही आंसर है ऑप्शन सी पिछवाइयाँ कहलाता है। और मैं आपको बता दूं जो पिछवाइयाँ वह नाथद्वारा की प्रसिद्ध है, जो कि राजसमंद में पड़ता है। साथ ही साथ इसमें कृष्ण जी की कृष्ण जी का चित्रण किया जाता है। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी नाइन, बेल बूटों के साथ पक्षियों के चित्र पक्षियों के चित्रों का निर्माण कौन सी प्रिंट में होता है? हमारे ऑप्शन है option A Jaipur, option B Jodhpur, option C Jaisalmer, option D Bikaner.
क्वेश्चन नंबर 99 में सही आंसर है ऑप्शन ए जयपुर। जयपुर के अंदर बेल बूटों के साथ साथ पक्षियों के चित्रों का निर्माण भी होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, चौपड़ की चुनड़ी तिबारी का बंदेज किस क्षेत्र का प्रसिद्ध है? तो हमारे ऑप्शन है option A Jaipur, option B Shekhawati, option C Udaipur, option D Jodhpur. Question number hundred में सही आंसर है ऑप्शन बी शेखावटी। चौपड़ की चुनरी जो तिबारी का बंदेज है वह शेखावटी का प्रसिद्ध है। स्टूडेंट, ये थे राजस्थान की हस्तकला से टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस। मैं आशा करता हूँ कि इन टॉप हंड्रेड क्वेश्चन से आपको अपने एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिले। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इस चैनल पर जो टॉप क्वेश्चन सीरीज उपलब्ध है वह आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है, जिससे इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली। तो आप अपनी तैयारी का आकलन क्विक स्टडी चैनल पर अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके साथ आपके फ्रेंड भी अपनी तैयारी का आकलन काफ़ी शानदार तरीके से कर पाएँ। थैंक यू स्टूडेंट, वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक आप अपनी तैयारी करते रहिए और अपनी तैयारी का आकलन क्विक स्टडी चैनल पर अपलोड की गई टॉप क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से करते रहिए।